दिखे आप एक पत्रकार के दुरुष्टी से देख रही हैं। मैं ऐसा मानता हूँ कि चुनाओ का और चुनाओ के परिणाओं का दो दुरुष्टी से बहुत महत्व हैं। जो भी सरकार चुन कर आए हैं, उसको देश के हर हिस्से से समर्थन प्राप्त हो। और सरकार स्तीर और पून बहुमत की हो। क्योंकि सरकार अंततो गत्वा संकल पत्र या घोशना पत्र के आधार पर चुन कर आती हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी जो चुनाओं में जा रही है या पॉलिटिकल पार्टी का ग्रूप जो चुनाओं में जा रहा है। उसका गोशना पत्र पर ज्यादा से ज्यादा इसे जन समर्थन किसी भी सरकार को काम करने का विश्वास देता है और स्थिर्टा नकिवल देश दुनिया भर में हमारे देश की 130 करोड की जनता की जो इच्छा है इसकी व्याख्या करती है तो मैं मानता हूँ हमारे 400 पार के नारे को विपक्स ने हमेशा की तरह एक सौट साइट उनकी जो बहुत कम दूर की द्रश्टी होती है इससे देखकर इसको पुलिटिसाइज करने का प्रयास किया है मगर मैं निश्चीत रूप से मानता हूँ स्थीर सरकारे देश को ताकत देती है स्थीर सरकारे निर्णायक कदम उठाने में साहाइक होती है स्थीर सरकारे करीबों को कल्रयान करने में साहाइक होती है स्थीर सरकारे अतंकवाज, नकसलवाज जैसे इंटरनल सिक्यूरिटी के खत्रों को कुचल देने के लिए मदद रूप होती है और स्थीर सरकारे देश के एजंडे को और देश की स्थिति को दुनिया में बदलने भी बहुत साहय खोती है जो चार सो पार का जो नारा था उसको आप मिसिंटरप्रेट केजिए कुछ भी कहिए पर ऑपोजिशन ने तो कहा था कि आप रेजरवेशन हटाने के लिए कर रहे हैं आप मुसल्मानों के हग को छीनने की बात कर रहे हैं उनका जो reservation है उसे हटाने के लिए कर रहे हैं ये बात ground level तक जा चुकी थी तो चौथे round तक आप क्या कहेंगे कि क्या ये अगर आप कह रहे हैं कि निरनायक जो कदम है उसके लिए था not for taking out reservation देखे इसमें मैं आपको इतना ही बता सकता हूं कि जब विपक्स इतनी ओची राधनीती करता है तो हम तो receiving यह इंड पढ़ें मगर हमने देश की जनता के सामने बहुत अच्छे तरीके से सपस्ट किया है कि अगर हमारा देश आरक्षन हटा नहोता तो दस साल से हमारे पास बहुत था इस देश की जनता नहीं दिया था हमने तो वो नहीं किया और जहां तक मुसलमानों के आरक्षन का सवाल है मैं आज भी फम हूँ कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षन नहीं होना चाहिए इस अमविदान की स्कीम नहीं है समविदान इससे सहमत नहीं है और भारतिय जनता पाटी धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होने था आपने कहा कि 400 का जो टार्गेट था वो आतंक और नकसलवा जैसे को कुचलने के लिए ऐसे रीजन्स के लिए था लेकिन हिमंता जी ने कहा कि 400 पार का नारा जो है मतुरा में कृष्ण जन्भूमी काशी में ज्यानवापी हटा कर विश्वनात मंदिर और पीयो के को पूर्ण तरह भारत के साथ जोडने के लिए इसलिए 400 का नारा देखे पीयो को पाक उक्यूपई कस्मिर का जहां तक सवाल है एकिवल भारती जन्ता पाटी नहीं देश की संसत का कमिटमेंट है कि पाक उक्यूपई कस्मिर भारत का हिस्सा है और इस पर हमारा अतिकार है इसको कोई जुखला नहीं सकता या जो फारुक अब्दुला जी और कॉंग्रेस के नेता कह रहे हैं कि पाकिस्तान के पास एटम बम है तो उनको संदमान करिए पाक उप्यूपई कस्मिल का डिमांड न करिए मैं उनको पूछना चाहता हूँ कि 130 करोड की आबादी वाला जनसंख्या वाला एक्टोमिक पावर भारत इमहान देश क्या किसी से डर कर अपने अधिकार जाने देगा किस प्रकार की सोच है और रहूल बाबा ने देश की जनता के सामने एक्स्प्लेंड करना चाहिए इनके एलाइंस के नेता और इनकी पार्टी के नेता क्या कहना चाहते हूँ पाकिस्तान का संवान करो मटलब क्या को पाक ओक्युपई कस्मिर जाने दे वो कभी नहीं हो सकता मैं पूरओन अताया इस बात पर भारतिय जनितापाटी का मत रखने रखता हूए कि भारतिय जनितापाटी मानती है कि कि पाक कुपाई कसमिर हमारा है और हमें ही मिलना चाहिए और वो नहीं आता है तब तक हम सब कदाई तो अतुरा है पर कोई प्रोएक्टिव कदम आज तक लिया नहीं है आपके इंटर्वी में बता कर प्रोएक्टिव कदम नहीं उठाए जाते उचीत समझ पर देश की और दुनिया की सीति देखकर मगर यह हमने हमारे एक लक्स तरह किया पर पहली बार आजादी के नारे लग रहे हैं वहाँ पर भारी तादात में पाकिस्तान फॉज भेज रही है वहाँ पर जो अप्राइजिंग है उसे कुचलने के लिए और भारत की तरफ से कोई मतब चाहे सरकार हो या फिर कश्मीरी लीडर्स हैं वो कुछ नहीं कहते जब भ अधिकार हम जतना नहीं चाहते हैं वहाँ मिसमेनेजमेंट है बैट गवरननस है वह उनका विशव है परंदु पाक अक्वपय कस्मीर हमारा है क्योंकि पूरे कस्मीरी का मर्जर भारतिय संग के साथ हुआ है वह अधिकार को कैसे लेना वो भारत का सवाल है वहां के निस मे नंबर जो है टार्गेट उसके लिए दिखें वो दोनों के सुप्रीम कॉर्ट के सामने हैं सुप्रीम कॉर्ट नहीं के सामने हैं किसी इस तर पर पड़े हैं लंबी थैं नहीं इसका संग्यान भी लिया है इस पर मेरा कुछ भी कहना उचित नहीं होगा क्योंकि जब नियायल है के फैसला आने के बाद ही कंस्ट्रक्षन का फैसला कि आ क्या है वो आपका पॉलिटिकल डिसिजिजण उसमें और आपको पॉलिटिकल फाइदा मिला की नहीं मिला आप दक लिकिराम मन 요 सुर्वाग से करोडों लोगों जो की विश्वास का सवाल था आस्था का सवाल था और करोडों लोगों की स्रद्धा का सवाल था पर जब आपके नहीं जब भी BJP के जो कैंडिडेटस हैं उनके जो कैमपेंज होते हैं तो नारे तो लगते हैं जो राम मंदिर लेके आया हम उने लेके आएंगे लिखे वो नारे जनता लग रहे हैं ज्यादातर आप इन्हें दिखाऊगा मंच पर से नहीं लगते हैं जनता में इसे लगते हैं तो जनता के नारे कोई political party leader या तो आप भी नहीं तै कर सकती वो तो जनता ही लगाएगी इसमें डेमोक्रासी है ना इसलिए परन्तु मुद्ध तब बनाई सिलेक्षंवे राम मंदिर का कि जब प्राण प्रतिष्टा हो रही थी सभी राधनितिक दलों को निमंत्रन बेजा गया पूरे इंडिय एलाइंस ने एक घमंडिय अगठोएंदर ने प्राण प्रतिष्टा का कारेक्रम का बहीज कार किया और मेरा पस्ट आरोप है जिसका जवाब उन लोग देते नहीं कि इन्होंने अपनी माइनोरिटी वोट बेंग के डर से वहाँ जाना मुनासिब नहीं समझा उनकी पार्टी के कुछ लोग आपके पार्टी में आये थे क्योंकि वो मंदिर गए थे और उन्हें निशकासित किया गया या फिर उन पे डिसिप्लिनरी एक्षन की नौटिस दिये गए वो हमारी पार्टी में आये अधर मेरा fera एक ही मुद्धा है के एड के दिन यह का आपको मुसलिम भृइयों के साध इड मनाने में कोई जिजग नहीं है आप मुसलिम नहीं हो तो भी मगर हिंदू होते हुए राम मंदीर की प्रान प्रतिष्टा में नहीं जाते हैं कि मुस्लिम वॉट बेंक आपको आपसे नाराज हो जाएगी किस तर की पॉलिटिक्स है आप अपनी खुद की आइडेंटिटी के साथ छे कर रहे हैं चल कर रहे हैं अमिश्ण जी कई एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि जब पहले दो राउंड या तीसरे राउंड तक नारेटिव जो था वो मच्छी, मटन, मुस्लिम, मंगल सूतर पे था और अब जाके महिला पर है कि 2024 की जो इलेक्शन की जो चाबी है वो महिला वोटर के पास है देखिये सारे नेरेटिव आप लोग बनाते हैं आप लोग तोड़ते हैं आप लोग घड़ते हैं भारतिय जनता पार्टी का और NDA का एजन्ड़ा बहुत सपष्ट है दस साल में मोदी जी ने गरीब कल्यान के लिए ठेर सारे काम करी हैं दस साल में देश के चहुं मुकी विकास के लिए हमने बहुत काम की हैं दस साल में देश सुरक्सित हुआ हैं दस साल में देश सम्रूद हुआ हैं और दस साल में ठेर सारी जिदी टैक की समस्याओं से देश को निजाद मिली हैं और यही हमारे election का agenda है कि भारत का गवरव पुरी दुनिया में बढ़ा है और वो मोदी जी के efforts के कारण, उनकी समता के कारण, उनकी समविधन सिलता के कारण और agenda को निचे तक पहुचाने के इनके सभाव के कारण हुआ है पर यह सिर्फ narrative की बात नहीं है, जो first three, two, three rounds की बात है, वहाँ पर महिला voters जो है, बहुत से लोग कह रहे हैं कि महिला voters जो है, वो अपने पुरुष voters के संख्या में ज्यादा आए हैं और फिर जो पहले जो करते थे, जो पुरुष family के किसी सदस्य ने कह दिया कि यहाँ vote डाल है, उस हिसाब से नहीं कर रहे है, उनका अपना मन है, तो अगर ऐसा है, तो अच्छी ही बात है, देश की माता हो बेनों ने अपनी इच्छा के अनुसर वोट लेना ही चाहिए, क्या आपके कोई ऐसे policies हैं कि लाभारती जो है, वो महिलाएं हैं, इसलिए लाभारती छोड़ किसी नहीं किया, नहीं पार्लामेंट आई, तो मोधी जी ने सबसे पहला बील लाना, कौन सा उचित समझा, तो 33% आरक्षन विधान सभाव में और लोग सभा में लाना, मोधी जी ने उचित, इतना बड़ा अधिकार, मोधी जी ने इतने सालों के बाद देने का काम, पर हम ये इंटर्व्यू बंगाल में कर रहे हैं, यहीं पे संदेश खाली का इंसिडेंट हुआ था, और यहां पे मुख्य मंत्री जो हैं, वो महिला हैं, उन्होंने कहा कि जो संदेश खाली का इंसिडेंट था, वो BJP का शड़ेंतर था, उनसे रचा गया, ये खेल था, दिखिय अचार से जब लोग परेशान हो जाते हैं उसको उजागर करते हैं सारवजनिक करते हैं तो वो छिपाने के लिए फिर सत्याचार करें संदेश काली इसका क्लासिक एक्जामपल है एक महिला मुख्य मंत्री के नाक के नीचे धर्म के अधार पर धेड़ सारे महिलाओं के साथ दुसकर्म होता है और वो चुप पैठी है हाई को इंटर्विन करना पड़ता है दोस्यों को पकड़ने के लिए उसके बाद भी जान ठ पर देती है उनको सर मानी चेए विपक्ष कहता है कि जहां आप संदेश खाली का इंसिडेंट उठाते हैं आपका ही जो अलाइंस करनाटका में है वहां पे भी और तो पर अत्याचारू अथा प्रजवल रेवर्णा का केस बता रही हूं है वहां पर आपने उन्हें बाहर जाने दिया कि आप करनाटक से यति सअरकार किसकी उनको एरेष करने की जिम्मेदारी किसकी है कोंग्रेश करने की मेरा बहुत प्ष्ट उम्थ है कि कांगरेश के डापिट्टी ECM वोकल इगा जाती से आतें है पर इनको हात नहिसे बती लगा है और अपनी वोकल इगा कि है तो उनकी है जैसे ही गटना बाराई मेरी पार्टी की और से मैंने ही स्पष्ट किया था बले हमारे अलाई हो कठोर से कठोर कदम उठाना चाहिए या तो वह सी भी आई को देने बंगाल में जो इलेक्शन रिलेटेड हिंसा होती है उसके बारे में आप कुछ बताएंगे दिखे बड़ा दुर्भाग्य पोह है एक जमाने में यूपी बिहार में रेगिंग होती थी चुनाव आयो प्रिवेल कर गया रेगिंग समाप्त हो गए तीरे दीरे चुनावी कल्चर भी बढ़ला एक जमाने में अतंकवादी कस्मिर के अंदर वोटिंग ही नहीं होने दे दो दिन पहले वहाँ पर भी 35 प्रसत वार्टिंग होई एक रेकोड है मतलब अतंकवाद जब से शुरू हुआ तब से अब तक का रेकोड है परन्तु बंगाल एक देश का एक इसा ऐसा रह गया है और इसके लिए जिम्मेदार टीमसी सरकार है जहां चुनाव के बाद भी ह इंसा छोड़ दीजे पर यहां हीकोड ने ओर्डर करना पड़ेगा आप वाटसेप परचा डाल दें जब पार्टी की एक्सपांशन की एक्सरसाइज चलती है नीचे कोई दूसरी पार्टी के कारेकरता बनते हैं तो उनको लटका दिया जाता है कोई टीमसी छोड़कर यह नहां आएगा तो उसको फासी चड़ा देते हैं और क्याते हाथ मत्या कर दी मैंने ऐसा दुरुष्य कहीं नहीं देखा एक जमाने में केरल में भी हिंसा होती थी परहनतु केरल की हिंसा मार्पिट वाली होती थी तो गरीब लोगों को आप फासी पर लटका दोगे जिंदा जिंदा जलने वाला एक आदमी अपना वीडियो करकर अपिल करता है मैं तो जल अब जलकर मरने वाला हूं आप इस आसन को बदली हैं पर इलेक्शन कमिशन ने साथ फेज़स में चुनाव किये थे सेंट्रल फोर्स इतने भेजे गाए हैं फिर भी हो रहा है देखे इस बार पहली बार चुनाव के दुरान इस हिंसा नहीं हो रही है मगर घट चुनाव में भी चुनाव के दर्मियान कम हिंसा हुई जितने के बाद ममताजी ने हिंसा का तांड़ खेला और कही हमारी तो सपत ही नहीं हुई तो वेक्यूम पिरियड जो है उसका वो उप्योग करती है मैं मानता हुँ वेक्यूम पिरियड में भी इलिक्षिन कमिस्टा की चिंता करने चाहिए क्युक्त सपत के बाद तो उनकी कॉंसि थी होती है जब सक वेक्यूम है इसकी चिंता करने चाहिए ममता पैनर जी जो हैं वो हर एक राली में कहती हैं कि CA का फॉर्म मत साइन कीजिया आपको नागरिक्ता नहीं मिलेगी और आप कहते हैं कि डरना नहीं चाहिए देखिया आज ही मैं आपको एडवांस में समाचार दे जाओं दिल्ली में प्रथम 300 लोगों को नागरिक्ता मिलने जा रही है यह देश का कानून है श्मिता जी और इसको इस तरह से जुठलाय नहीं जा सकता जो हिंदू सी बहुत जहिन क्रिश्चन भारत पाकिस्तान अरे पाकिस्तान बंगलादेस और अफगानिस्तान से आएं वो सारों लोग 2014 के पहले जो सरनार्थी बनकर आया है उनका अतिकार है डोकिमेंट हो न हो उनको नागरिक्ता मिलेगी आपने का कि अगर बंगाल में बीजेबी को 30 से ज्यादा सीट मिलते है तो ममता बैनर जी की सरकार नहीं रहीगी ऐसे कैसे उनकी खुद की सरकार में उनकी कारेपद्दती और भतीजे को तवज्जू देने के कारण धेर सारा असंतोस हम देख रहे हैं और जनता का जनादेश अपने आप में बहुत महत्वपून चीज होती है एक बार जनता का जनादेश completely इनके खिलाब जाएगा बंगाल के अंदर निच्चित रूप से उतर पर हमें कुछ करने के ही जरूरत नहीं पड़ेगी 18 सीट में पोलिंग हो चुकी है इस राज्य में कितने सीट आप कहते हैं मैं अभी भी मेरी बात पर काया हूँ हम 24 से 30 सीट जीतेंगे और निच्चित उप से बंगाल के जनता इस वर बहुमत सीट नरेंदर बोदीजी को देने जा रहे हैं क्या यही कारण है कि ममता मैनर जी जो है वो इंडिया अलाइंस पार्टनर्स के राज्यों में जाके प्रचार बिलकुल नहीं कर रही है हालां कि इंडिया नाम ही शायद उन्होंने दिया था वो एटलीस वो क्लेम करती है पर उन्होंने कोई प्रचार नहीं किया वो सिंगल उनका संबन जो है नवीन बाबू के साथ थोड़ा सा खटा मीटा रहा है in the past उदीशा आप जा रहे हैं वहाँ का आप बताईए कि वहाँ चल क्या रहा था क्योंकि नवीन बाबू जो है वो अपना previous record तोड़ना चाहते हैं simultaneous elections हो रहे हैं वहाँ पर तो बीजेपी का क्या वहाँ पर क्या रणीती है देखे स्मिता जी एक बात समझ लिजी ये बात को नवीन बाबू ने भी स्विकार करना चाहिए कि और इसाब देश के बाकी हिस्सों की comparison में इतना विक्सित नहीं हुआ जिसना बाकी के स्थीर सरकारों वाले राज्यों का विकास हुआ है चाहे गुजरात हो महराश्रों paste हो मध्य हो स्धlove today Water सो हमाचल हो वह इतना विकास नहीं हुआ है पर पंद्रा साल तो स्थीर सरकार थी वहां पर फिर भी नहीं हुआ है इसलिए जनता बदलाव चाहती एक दूसरा मैं मानता हूं कि औरी सके प्राइड का मुद्दा भी बहुत महत्पुन हुआ है लोगों को कहीं न कहीं लगता है कि नविन बाबु के पीछे से सरकार कोई और चला रहा है ओडिया भासा ओडि और इसके प्राइड का इस्यू बहुत बड़ा हुआ है और जीस प्रकार से प्रसासन ने राम जन्बो भूमी के प्राण प्रतिष्टा में सरकार का उप्योग करकर लोग उत्सव में लोगों की हिस्सेदारी रोकने के लिए प्रयास किया इससे भी लोग बहुत खफा है न चले जनता जब मन बनाती है तब चहरे दिखाई नहीं पड़ते हैं जनता यहीं डूंड देती हैं हमारे पास अच्छा नेत्रू तो हैं कई सारे लोग हैं सक्सम लोग हैं अनुभवी लोग हैं विस-विस साल से रादनेती में अलग-अलग जिम्मेदारी सम्माले हुए ल बिहार में क्या आपको गट बंदन का नुकसान होगा या फाइदा क्योंकि ए अंटी इंकंबंसी नितिश कुमार के अगेंस्ट काफी दिख रहा है ग्राउंड पे यह चुनाव मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने का है और हमारे गट बंदन की स्ट्रेंथ भी बहत अच् तो मैं हिंदी बेल्ट पे आती हूं जो उतर प्रदेश में इंडिया एलाइंस में एक नई जान आ गई है जब से केजरी वाला है उनका नेरेटिव थोड़ा अग्रेसिव हो गया क्या यह आप मानते हैं अभी तो वो कोई कलग इस्यू में ही फसे हैं थोड़ा इनको फ्री जान देगी मगर मैं इतना ही कहता हूं कि अभी उनको विचारे को जी सिस्यू में फसे इससे निप्टारा लाने दीजे काहे को इस सब में उल्चाती है पर वो है ना बीस दिन और बाहर है उन्होंने काए कि अगर इस्यू अभी तो चल रहा है ना देखे कि इतना चलता है वो कैंपेइन में तो कहरें कि अगर जाडू पे वोट लगेगा तो उन्हें जेल जाने की ज़रूरत नहीं होगी दिखे तो मैं तो मानता हूं कि सुप्रिम कोट का स्पष्ट रूप से कंटेम्ट है इनका कहने का मतलब है जो विजय होता है सुप्रिम कोट उनको दोसी होन में क्या कहेंगे इंटेरिम देखे सुप्रिम कोट को अधिकार है नियाए की वियाख्या करने का पर पहली बार हो रहा है कि मगर मैं मानता हूं कि रूटीन और नॉर्मल प्रकार का जूडिसल जज्जमेंट नहीं है काफी लोग देश में मानते हैं कि स्पेशल टीटमेंट ने इसलाब दिया गया करें लोगों यह एक एप्टने कैमरा लगाए हुए थे दो टविए प्याहिते क्लिक्राइब भुटेंटेंगे और वो rudya टूटा नहीं हूं और वह तीयार में?. उनके पास है, हमारे पास n вним है, यह continuously junďत बोलते हैं जहल प्रसाषन, दिल्ली स्रंकार के हाथ में केजरिवाल जी के रहत में गुरू मंठरा ले का आत में नहीं है तो मतलब दिन में कम से कम थे बयान आते हैं केजरिवाल जी से और उन्होंने पिब्स कर गगिया क्योंकि वह कहते हैं पहले कि प्रधान मंतति फुल तर्म नहीं रहेंगे तो मोधी की गारंटी keine नहीं वह अमिशाजी की गारंटी बन जाकी किक्मान आप संभालेंगे चलिए आप इतने इतनी शीरिएसली ले रहे हैं वो सिर्फ पाईस इट्लर रहे थे छुश इतना और मैं कई बार स्पष्ट कर चुका हूँ, फिर से स्पष्ट करना चाहता हूँ, 29 तक मोदी जी ही रहेंगे और केजरिवाल आपके लिए कोई अच्छा समचा नहीं है, 29 के बाद भी मोदी जी ही अमरे चुनाव अभ्यानों का नेता है, उनके नित्रूता में ही हम चुनाव महराश्चा पर पूछती हूँ, महराश्चा में आपकी पार्टी पर इल्जाम है कि आपने रिजिनल पार्टी को तोड़ा है, चाहे NCP मोर्शिन से ना मुझे दो बात का जवाब दीजे, अगर सरत पवार जी अजित पवार को अपना वारिस बनाते तो पार्टी तूकती क्या, और उद्धव जी अपने बेटे की जगे, एकनाच सिंदे को महत्व देते तो पार्टी तूकती क्या, ये उद्धव जी के बेटे प्रेम के कारण और सरत्पवार जी के बेटी प्रेम के कारण उनकी खुद की पार्टिया तूटी है, खाम-खाम पर इंजम लगा रहे हैं, वो ऐसी भियोस्ता चाहते हैं, राजा साही जेसी, कि बाप के बाद बेटा या बेटी ही उत्रा अधिकारी बने, अब है तो लोग तंत्र इस तेश म कापी लोग इसको स्विकार नहीं करते हैं, वो अलग हो रहे हैं, यह रीजनल पार्टी के साथ होता है, सब भी रीजनल पार्टी में परिवार वाद है, इसमें अजह सहाजिक क्या है? क्योंकि शरत्पवार जी कहते हैं कि अब वक्त आ गया है महराष्टा में और बाकी राजों में भी जो रिजनल पार्टीस हैं वो Congress में they should merge with the Congress तो इसका मतलब शरत्पवार जी स्विकार कर चुके हैं कि सुपरिया जी पार्टी नहीं चला सकती पार्टी चलाने के लिए नहीं कहा उन्होंने कहा कि Congress अब उनको Congress Party को strengthen करने का वक्ता क्या है भई कोई अपनी पार्टी को आप मृत्यू करकर Congress Party को कब strengthen करेगा जब अपनी पार्टी चलने की स्थिति में नहीं होती है तो इतने सालों से क्यों नहीं किया सरत्पवर जी ने बता यह मुझे आप guarantees की बात कर रहे थे आपने Congress की guarantees को Chinese guarantees का पी ओके की तो बात चली रही थी आप चाइना को भी लेके आ गए conversation में Chinese guarantee मैंने टिका उपना के अधर परका है यह सच नहीं होता है मैं बताता हूं मैं भी तिलंगणा गाया था वहां की मेलाय रहा देख रही है कि हमारा 12,000 रुपय कव बाएगा था वहां के किसान 2,000 के कर्जमाफिकी रहा देख रहे हैं वहां की बच्चियां स्कूटी की रहा अब ढूंड़ रहा है रहूल जी को तो दक्षिन में चुनाव ख़तम हो गए रहूल जी अब उतर में आ गए उतर में आ गए मगर दक्षिन में था तब भी तो वो जाते थे तो इसलिए मैं कहता हूं यह गैरंटी का कोई मतलब नहीं है यह चुनाव तक बोलते हैं फिर ब बयान पर कायम हूं करनाटक तेलंगाना आंद्रप्रदेश कीरल और तमिल्लाड यह पांच राज्य मिलकर जितनी सीटे हैं इसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ा दल बनकर बाहर आए गया इस चुनाव में उतर प्रदेश में अब प्रचार इठ पिक्ट आप आप वहां पर कितनी सीट कहते हैं आपने हम सीटों में बड़ोतरी करेंगे हमारी कितने वह अभी कह नहीं सकते तीन चरण बाकी है परन्तु लास गर्चुना में हमें 65 सीटे मिली थी हम इससे और आगे जाए अब राय बरेली में आपने प्रचार किया वहां पर आपने कहा कि ज सिर्फ माइनोरीटी पर आपकती है बाकी की वोटर आपके नहीं है क्या टिकन फॉर गंटे डिले रहे हैं इतना ही चुटा सा सवाल है वहां पर जो आपका कैंडिडेट है उसका स्टेचर गांधी फैमिली के मुकाबले थोड़ा कम नहीं है कि आप एक किसी और सकते हैं नौ साल का था तब नारे लगाता था इमर्जंसी की खिलाप थोड़ा बड़ा हुआ हम आसाम के नरसंहार के लिए नारे लगाते थे आसाम की गलिया सुनिये इंद्रिया गादी खुनी है स्ट्रेचर देश की जन्ता बनाती है कहीं जन्म लेने से नहीं बनता है स्मिता जी हम सब सामाने परिवार से जन्म लिये हैं हमने जन्ता ने बड़ा किया है तो लोकतंत्र का मटलब क्या है और मेरी बात याद रखे आप जो कहते हैं कि जिनका स्ट्रेचर कम है वो दिनेश प्रतापसीन राहूल गांदी के सामने चुनव जीत करा है। कि यह जखे भी करते हैं कि मेरा परिवार यहां आता नहीं है यहां पे और मैं आती हूं ग्रहमंद री को कैसे पता कि मैं यहां आती हूं कि नहीं आती हूं क्योंकि आपने काता है। और भिजनीक है भी और लोगे के बता देते हैं ऊप्यूदय इसे आप कैसे देखते हैं जी दिए कोई बी चुनाव कहीं पड़े सकता है अगए राहुल गांडी जीन्हें वाइनाड से मर्यट के पहले कहा देना तो भी वो कर सकते हैं पर तो मुझे ठीक नहीं लगता पर वाइनाड की जनता को चाहिए कि मैं दो जगे से लड़ने वाल हूं आप आपका फैसला करिएगा इसमें क्या अपति हो सकते हैं वाइनाड का चुनाओ पैक होने के बाद जब पूस्ट पोल सर्वे की जानकारी में दिखता है और फिर आप रहे बरेली आते हो तो मैं मानता हूए वाइनाड के मतब दाता हो के साथ अच्छा नहीं है राउल गांदी से आपने पांच सवाल पूछे थे क्या उमीद है कि वो जवाब देंगे अब बड़े लोग है भई मुझे मालूम नहीं है वगर मैंने सारवजनिक रूप से पूछा है मुझे लगता है उनको जवाब देना चाहिए आप उने बड़े लोग कहते हैं उन्होंने तो का कि हम डिबेट करना चाहते है लेकिन बीजेपी समझती कि प्रधान मंत्री ग्रह मंत्री सब बहुत बड़े लोग है वो डिबेट नहीं करेंगे गांधी परिवार के किसी यवी मैं तो आपके साथ डीबेट ही कर रहा हूँ, मैंनों को आपके साथ बैट कर ऐसा डीबेट करते हूँ यह नहीं देखा है। उन्होंने इंटर्व्यू दिये नहीं है, इस बार कोई मीडिया प्लानिंग उनका अलग देखते हैं आप? मैं नहीं इतना अनालिसिस करता हूँ, मैं मेरी पार्टी की चिंता करता हूँ. उन्होंने कई जगा कहा है कि जो इंडिया में जो पद्दती है, चाहे अगनीवीर स्कीम हो या फिर IIT वगेरा, उसमें क्या हो है, उन्होंने जाती के बारे में कहा है, कि जो अपर कास्ट के IAS ओफिसर्स वगेरा हैं, वो जो पेपर बनाते हैं, उसकी वज़े से जो OBC या फिर दलित परिवार के बच्चे हैं, वो नहीं वो आंसर्स दे सकते हैं, उसके. मिता जी, इनको कुछ जमेनी हकिकत मालूम नहीं है, चाहे स्टेट का केडर हो, चाहे ओल इंडिया केडर हो, सब के लिए रिजर्वेशन है, उनका कोटा है, तो बरोबर उनके कोटा के हिसाब से, उनकी कोटा के अनुपात में, उनका सिलेक्शन होता है, इनको मालू पेपर सेटिंग से क्या लेंदेन है, ऐसी बच्चा है, ओल इंडिया सर्विस में आता है, या स्टेट की सर्विस में एक्जाम निशन देता है, तो उसका कोटा आता है, पेपर सेटिंग से इसका कोई लेंदेन नहीं है, इनको साइब पित्रोडा साब ने लिग कर भेद दिया है, कोई कारा गोला ऐसा कुछ था मैंने भी सुना था कुछ तो यहां बोलने लगे हमारे सम्विदार ने रिजर्वेशन दिया हुआ है उनको याद नहीं है साइड वो कहते हैं कि कि जो अपर कास्ट के लोगें वही हैं जाए आयेस हो चाहे मीडिया हो जाए इंडस्री हो फीक्स है तो फीक्स लोग तो आते ही है वो तो कहते कोई आता ही नहीं मैं आपने नकसलवाद की बात कही इंटर्नल सेक्योरिटी का जो है जारकन चतिसगर्ड में जो नकसलवाद पर पस्तूपती इनारा नकसलीज देते थे आज मैं आपके इंटर्यू में स्पष्टता से कहना चाहता हूं कि जारकन बिहार तेलंगाना औरिश्या आंध्यपदेश मध्यपदेश और महराष्ट चतिसगर्णे पून तया नकसलवाद से मुक्त हो जारकन तेलंगाना और मध्यपदेश के कुछ हिस्से से हैं जहां 40 साल के बाद रेशन कार्ड बढ़ रहा है पटवारी की ओफिस खुल रही है मत डाता सूची फिर से बन रही है सरकारी स्की मुका लाब नागरिकों को और ट्राइबल्स को मिल रहा है 40 साल के बाद बुरा पहाड करकर एक जगह है जारखन में आप जाकर आईए और हमारी सिक्यूरिटी फॉर्स इसने क्यावन दिन तक ऑप्रेशन करकर बुरा पहाड को कम्प्लीटले नकसलियों से मुक्त करा है अब 36 गड़ के तीन चार जिलों में एक समस्या बची है मैं मानता हूँ कि अगले दो साल में तीन साल में देश नकसल समस्या से मुक्त हो जाएगा और 36 गड़ में भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद साड़े चार महिने में एक सो बारा नकसली मारे गए हैं लगबग पौने चार सो सरेंडर हुए हैं एक सो तरेपन एरेश्ट हुए हैं इतना बड़ा अभियान एक पांच महिने बिदिया है जो कॉंग्रेस की सरकार्थी तब स्थग इतना गए थी और on the contrary Congress Party ये कह रही है कि फेक एंकाउंटर हो रहे हैं मैंने कई इंटर्यू में का है तुलसिदा जी का एक कोट है कि जिसका बुरा समय आता है भगवान सबसे पहले उसकी मती हर लेता है Congress Party के साथ साथ यह ही हुआ है इंटर्नल सेक्योरिटी के बारे मैं ही पूचूंगी क्योंकि आप ग्रह मंतरी हैं बाला कोट स्ट्राइक और पुल्वामा के उपर भी फिर से चर्चा शुरू हो गई है लोग कह रहे हैं कि पुल्वामा में जैसे रेवन्त रेडी ने कहा कि यह IB और RAW का फेलियर था संजे अगर वो देखते हैं तो एंदा बोलते हैं यह लोग इतने छोटे मन के हो गए है कि मोदी जी को इसका यस्त न मिले इसलिए इसी ब्रहनती फिला रहे हैं कि जैसे कुछ हुआ है मुझे बताई है स्मिता जी इतने बंदमा के 10 साल में हुए सुनिया महन महन सरकार में एक का कॉंक्रीट जवाब दिया गया है क्या 2611 सिर्फ 2611 नहीं ब्लास के सिरीज ब्लास जाइपूर मुंबई एंड़ाबाद है माले गाओं क्या किया आप ने विरोग भी नहीं किया माइनोरिटी वाट बैंक के डर से नरेंद्र मोदी जी ने घर में घुश कर मरा है और वो छोड़ दीजे धारा 370 जाने के बाद कस्मीर की स्थीति को पूरा परिवर्तीत करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है मैं आपको बताता हूँ 33 साल के बाद वहाँ थियेटर सुरू हुए 33 साल के बाद वहाँ पर ताजिया का जुलूस निकला है दो करोड ग्यारा लाग परियटक आये हैं पत्थरवाजी की एक भी गटना 23 चोईस पूरे साल में नहीं हुई पूरे जम्मू कस्मि में दो दर्दा दर्बार की सिस्टिम बनाए रखी थी हमने समाप्त कर दी हैं लगबग लगबग हजारो करोड का इंवेस्टमेंट आप कस्मि में जा रहा है तितीस हजार जन प्रतिनिदी पंच सरपंच तैसिल पंचाइज जिला पंचाइद के चुन करा हैं और इसके साथ-साथ मैं आपको बताता हूं कि अठावन हजार करोड की 22 परियोधनाओं को हमने देडर काम पूरा कर देडर करते हैं आपको काशमीयर के हर घर में नल से जल पहुंचा है हर कस्मीरी में डेश में पर गरिब को मिल्ता है हर कस्मीरी मैं तक स्वास्त की सुएदय कस्मिल प्रसासन और नरेंद्र मोदी जी यह हैं और इसके साथ-साथ अमने कठोर कदम उठा इसे बेदखल किया जा रहा है कठोर कदम हमने उठा है और इसका आद नतिजा है कि जो लोग भारत के संविधान को मानते नहीं थे चाहे जमाते इस्लामी हो चाहे हुर्यत हो दो दिन पहले चुनाओ में सब ने वॉट किया है और फारुक अब्दाला साब को संग्यान होना चाहिए कि आपके इस आसन में वहां 8 परसंट 10 परसंट 13 परसंट वाटिंग होती थी कल 40 परसंट तक 36 परसंट वाटिंग होई है बहली बार कास्मिरी पंडित 35 परसंट से ज्यादा वॉट डाले हैं जो विस्तापी थे उनको भी अपना अधिकार वापीस मिला है और मैं तो जब मुकस्मिर की जनता को कहना चाहता हूँ जिसको भी चुनना है उसको चुनिए परन्तु खूल कर मत्दान करिए यह आपका लोकतांत्रिक अधिकार है जो भारत के समविदान ने आपको दिया है 37% voting स्रीनगर में अगर इतना confidence है इंडियन constitution पर इंडियन जो वो कहते हैं कि हमारा आईन हमारा हक है महबूबा मुफ्ती कहती है लेकिन इंडियन constitution पर confidence है इसलिए 37% लोग voting करने आए थे तो आपकी party क्यों नहीं लड़ी वहां से दिखे एक गलत फेमी पहलाई जा रही थी कि इसारा development इसारा अधिकार भारती जनता पार्टी अपने पैर पसारने के लिए कर रहे हैं हमें स्विकार करते कि अभी हमारा संगठन वहां ऐसी स्थिती में नहीं है मद्बू स्थिती में नहीं हम हमारा संगठन बढ़ा रहे हैं पर जब हमारा संगठन ठिक ठाक हो जाएगा तब हम चुनाव भी लड़ेंगे और मुझे पूरा भरोसा हम जीत कर गया है बीजेपी जहां पर कश्मीर में मुस्लिम मज़ॉरिटी है वहां पर भी आप जीत के आ सकते हैं, क्या ये एक चैलेंज है? चैलेंज नहीं है, हमारी अपेक्सा है, हमने कश्मीर में 30 साल के बाद सांती करी है, जन्ता क्यूं हमें समकार नहीं करेगी? क्या यही कारण है कि पंजाब में भी आप इस बार बिना गटबंदन के लड़ने वाले हैं? ने, इसके कारण से नहीं लड़े हैं, हमारा सिटू के बारे में ताल मेल नहीं हो पाया, इसलिए हम बिना गटबंदन से लड़ने हैं. यहाँ पर भी आतंगवाद हुआ था एक जमाने में और situation जो है border state है यहाँ पर भी security का मसला उठेगा खालिस्तान के जो supporters हैं वो भी देख रहे हैं या यहां के एलेक्शन देख नहीं रहे हैं लड़ भी रहे हैं चुना भी लड़ रहे है खालिस्तान के supporters तो वो narrative भी चलेगा वो तो लोग तंत्र है सब अपने narrative से पर देखे कोई भी व्यक्ति अपने मुद्दों के अधार पर चुनाव में हिस्सा लेता है कैसे हम इसको इनकार कर सकते हैं उसको अधिकार है जनता को भी अधिकार है अपना नुमाइंदा चुनने का प्रदानमंत्री जो है वो गुर सीख गुरू ने जीतना बलिदान इस देश की परंपराओं के लिए इस देश के स्वमान के लिए इस देश के धर्म के लिए दिया है सायद ही किसी ने दिया होगा अधिसम गुरू के जन्मस्तान पर मोदी जी जाते हैं तो एक व्रक्ति ने अपने दो सहजादों को दिवाल में जिंदा चुनवा दिया दो सहीद होगे वंस ही नहीं बचा वो व्रक्ति को सनमान देना हर भारतिय का करतवे हैं हर भारतिय का करतवे किसके लिए उन्होंने वलिदान दिया। अत्याचार के खिला अपलड़ेओ। धर्मानधिता के खिलाप लड़ेओ। कनवर्जन के खिलाप लड़ेओ। और उनका सन्मान करना नकेवर मोदीजी, मोदीजी ने तो अच्छा ही किया है, देश के हर नागरिका करते हुए, इसको आप वाट के साथ रूपिया में जोगी है। आप कन्वर्जन की बात करते हैं तो यू सी सी पे आती हूं मैं, यू सी सी अभी एजेंडा में है या नहीं है वीजी सी तुप से हमारे संकल्पत्र का एक एहम मुद्दा है, कि इस देश में एक देश एक चुनाव का नियम भी हम लाना चाहते हैं, इस पर भी चर्चा होनी च कि आने वाले दिनों में हम धर्म विजेश के कानूनों को, परस्नल लौज को नहीं आने के परस्नल लौज तो राहूल गांदी जी, वो भी एक सवाल है, जो आपने पूछा था कि क्या परस्नल लौ आने देंगे तो क्या शर्या कानून उसे जोड़ा थो आपने? ने तो क् जो अंग्रे जोने किया था तो कई सारे मुख्य मंत्री हैं वो कहते हैं कि नहीं आने देंगे हम UCC जैसे कि स्टैलन है या फिर मम्ता जी हैं क्योंकि UCC आके फिर वो ये तो दिखे पिर श्मिता जी 370 के लिए भी बहुत सारे लोग कहते थे C.A. के लिए भी भी बहुत सारे लोग कहते थे अभे सब वास्तविक्ता बन चुका है जनता ही नेने करती है और इसलिए हम चुनाव के पहले कह रहे हैं कोई गोपनिया बात नहीं है तो UCC स्टेट वाइज हो रहा ना जैसे ऐसा जरूरी नहीं है जैसे C.A. दोनों का समान अधिकार है C.A. में एक्स्क्लूजिव केंद्र का है Civil law में केंद्र और राज्य दोनों का अधिकार है मैं वापस उतर प्रदेश में आती हूँ उतर प्रदेश में जादा से जादा नंबर लाना क्या बहुत जरूरी है क्योंकि देश में हर सीट जितना भारती जन्ता पार्टी के लिए जरूरी है क्योंकि मैं मेरी पार्टी का expansion चाहता हूँ मेरी पार्टी के ideology को पूरा देश स्विकार करें मेरे मन की इच्छा है इसमें क्या बुरा है अमिशा जी, election interference पे मैं एक सवाल पूछूँ की क्योंकि बहुत से जो अकबार हैं विदेश के अकबार उन्होंने आर्टिकल लिखे हैं कि अगर बहुत ज्यादा नंबर आते हैं BJP के तो आटोकरसी की तरफ जाएगा और यह एक सीरीज है विदेश के मित्रों ने हमारी इतनी चिंता करने की परिवर्तन कई सत्ता परिवर्तन खून का कत्रा बहाय बगर करें 75 साल में सत्ता हस्तांतरीत करने के लिए कभी यहां रक्त नहीं वहाए बड़े-बड़े फैसले लिए हमने हमारे देश की जनता ने और सभी रादनितिक दलों ने इसका सन्मान किया है उन्हों टोकरसी इस स्ट्रॉंग लीडर्शिप जो है उसके उपर भी करते हैं कि जहां पर प्रधानमंत्री इस स्ट्रॉंग वहाँ उनका जो कैबिनेट है वो भी एक मस्कुलर इंटरनल पॉलिसी और मस्कुलर एक्स्टरनल पॉलिसी रखता है इसके बावजूद चाइना जो है वो हमारी जम ले रहा है पाकिसान आखे लिए जमीन बारतिय जनता पाटी के सासन में एक इंच भी नहीं गई यह गलत बात है गलत नेरेटीव खड़ा कि चाइना ने जरूर ली है वगर जवाला नेरू के समय में लिए कॉंग्रेस के समय में लिए मैं रेकोर्ड पर कहना चाहता हूं न और मैं मानता हूं कि भारतिय जनता पाटी संकल्ब पत्र के अधार पर चलने वाली पाटी है और हम हमारे संकल्ब पत्र को पूरा करेंगे हमने 14-19 के संकल्ब पत्र के 92 प्रतिसत वादे पूरे किये हैं और मैं जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं ओधी जिने स्वयम जिस संकल्पत्र को भी घोसित किया है तो 2024 के आम चुनाओं के लिए उसको भी हम सत्पतिसत इंप्लिमेंट करेंगे। कॉंग्रेस तो कहती है कि आपका संकल्पत्रो आपकी पार्टी ही नहीं पड़ रही है क्योंकि 2024 का जो चुनाओं है उसका हीरो कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो है क्योंकि एप्रिल 27 से आप सिर्फ कॉंग्रेस की मैनिफेस्टो के बारे बाते हैं। पे चले जाएंगे, मोदी जी सपत लेंगे और सरकार चलने लेंगे.